नमस्कार दोस्तो मैं रावल सास्त्री स्वगत करता हूं आपका अपने चैनल के अंदर दोस्तो जिस टोपिक के बारे में आज हम चर्चा करने जा रहे हुए संतान योग संतान योग की लालसा हर किसी को अपने जिंतकी के अंदर लगी रहती है तो कुंडले के मैंद्देम से आपको पुतर की प्राप्ती होगी और किस गरह की वज़े से आपको पुतरी की प्राप्ती होगी किस बाव के अंदर संतान योग को देखा जा सकता है तो बहुत ही इंपोर्टेंट टोपिक है आज का शुरू करते हैं दोस्तों देखिए ये कुंडूली का जो पाचवा भाव है जिसे इस्ट देव भी बोले जाता है और पंचमेस भी बोला जाता है यहां से हम संतान योग के बारे में देख सकते हैं तो सवपरतम आपको देखना है कि कौन-कौन से कारक गरह है जिसका पुतर जिससे पुतर का प्राप का पता चलता है देखे सूरिय मंगल और गुरू यह पुतर के कारक गरह हैं इसी परकार सुक्र सनी और चंद्र यह पुतरी कारक गरह हैं अगर इस भाव के अंदर या तो इन यह बैटे हो इस भाव के अंदर इनका गरह हो या फिर इनकी दरश्टी पढ़री हो तो कैसे इस मंगल की जो दरश्टी होती है, वो चोथी, सात्वी और आठवी होती है, जो गुरु की दरश्टी होती है, वो पाचवी, सात्वी और नोवी, इसी परकार जो सनी की जो दरश्टी होती है, वो होती है तीसरी, सात्वी और दसवी, बाकी सब गरह की जो दरश्टी रहती है, व और वो पुत्र और पुत्री कारक गरह नहीं होते तो उनका इस कुंड़ली से क्या रिलेशन है वो भी मैं आपको बताऊंगा तो सवपरतम देख लेते हैं देखिए अगर सूरिये मंगल या गुरू अगर यहाँ पर बैटे हो पाचवी स्थान के अंदर कोई भी गरह हो सूरिये हो मंगल हो या गुरू हो तो आप यह समझ लिजे आपको पुत्र की प्राप्त होगी अगर कोई भी गरह है यहाँ पर ना बैटा हो वो अपनी दरश्टी से देख रहा है । तो कोई भी घरह अगर यहां पर बैटा होगा साथ भी दरश्टी तो सबके होती है तो यहां पे शूरिये मंगल गुरू सनी शुकर और चंद्र इनमें से कोई सा मिचा भी यहां पर अगर मंगल बैटे हुए या कोई भी बैटे हुए तो सात्वी दर्ष्टी आपको होगी तो इनी घर है कि अगर सात्वी दर्ष्टी भी यहां पर पटरी हो या इस बाव में बैटे हो तो आप समझे लिजे आपको संतान्सूख की प्राप्ती होगी इसी परकार मंगल यहां पर बैट गई तो एक, दो, तीन, चार, पांद, शे, सात, आट तो भी आठवी दर्ष्टी मंगल की पटरी है संतान्स योग पे शंतान भाव में तो भी आपको लिट्गी की प्राप्ती होगी इसी परकार अगर मंगल यहां पर बैटे तो मंगल की एक, दो, त तो इन चार, चोती दरश्टी पड़ी, तो चोती वी, आठीवी, ये मंघल की दरश्टी होती है, तो मंघल अपनी दरश्टी से भी देख रहे हैं हूँ इस भाव को, तो भी आपको पुत्र की प्राप्ति होगी, इसी परकार सूरी है अगर यहाँ पे बैठे हmittel हूँ, तो आ चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे-चे की तीन दरश्टी होती है अगर सनी यहाँ पे बैटे हैं तो एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस अपनी दसवी दरश्टी से संतान भाव को देखा तो पुतरी की पराप्ती होई इसी परकार सनी यहाँ बैटते हैं साथवी दरश्टी से संतान भाव पर देखते हैं तो पुतरी की पराप्ती होती है इसी परकार अगर सनी यहाँ पर बैटते हैं तो अपनी तीसरी दरश्टी से संतान भाव पर देखते हैं तो पुतरी की आपको पुतरी की पराप्ती होगी तो मैंने आपको बताया इसी परकार अगर चंदरमा यहां पर बैटे यहां पर बैटे यहां पर बैटे यहां पर बैटे तो संतान योग बनाते ही बनाते हैं इसी परकार अपने दरस्टी से भी बनाते हैं इसी परकार चंदरमा गर यहां पर बैटे तो साथ भी दरस्टी संत संतान के लिए तो मैंने बता दिया कि कोई गरह यहां पर बैठा हो या अपनी दरश्टी मातर से संतान का योग बनाता है आगे चलते हैं दोस्तों देखे सनी राहू और केतु सनी राहू केतु इस भाहों में बैटे हो सनी पुतरी के योग भी कराते हैं पर साथ-साथ वह किस किसी चांच में इअबोर्ट कराने के भी पूरे-पूरे चांचीज होते हैं तो अगर व Не ठiकर संतान वाहों के लिए अच्छे नहीं होते अगर इनकी दरश्टी बाद रही है सनी को आप ये ले जीजे, वो पुतरी की प्राप्ते भी कराते हैं, पर किसी-किसी कुंडली में देखा गया है, अब ओट होने के भी चांसीच होते हैं अब दोस्तों इसके अलाव आपको देखना है, गुरु जो ब्रसपती होते हैं, वो कुंडली, ये तो मैंने बता हैं आपको कौन-कौन से कारक गरह हैं, जो तो आपको होने ही होने, साथ-साथ आपको देखना है गुरु का प्लेशमेंट और गुरु अगर कुंडली के अंद गुरु शुरु जैसे अस्त हुए, या वो बलहीन हुए, जैसे उनकी डिगरी 28-39 वर्दवस्ता में है, या फिर बाले वस्ता में जुरु एक डिगरी है, और गुरु जो है, या फिर गुरु चटे-ाटवे-बारवे-बाहों में बैठे हैं, गुरु सपोज गुरु यहा बहुत मुश्किल आएगी, इसी परकार पंचमेश, पंचमेश होते हैं, यहाँ पर यह पांचवे-बाहों के जो मालिक है, अगर सपोज गुरु यह करकलगन से स्टाट हुई, चार नंबर की रासी यहाँ पर है, तो करकलगन की रासी हुई, इनके जो स्वामी है, वो मालिक होते हैं, जो ओनर होते हैं, वो मंगल होते हैं, तो मंगल का प्लेस्मेंट देखना जुरूर यह, जैसे गुरु का मंगल जुरु च्छटे-8-वे , और 12-वे भाहों में नहीं होने चाहिए, या फिर वो बलहीन नहीं होने चैहिए उनके डिगरी कम नहीं होने चाहिए थो Gesine Yourself-nag, संतान सुंख मैं थोड़ी दिले हो सक्ती है या प्रैसाणी हो सक्ती है अगर कुंडली के अंदर गुरु और पंचमेस यानि जो स्थोब के मालिक हम यह दोनों यह तो इस धोड़ी. बारेवा तो त्रिक भावव वह यह बलंषीं या सूरीय सास्थ यह और किसी गरह के आध मैंने आपको बताया है कि कोन-कोन से कारक गरह है जो कुटली के अंदर आपको पुत्र सुक देंगे जिनकी दरस्टी से और अगर वो यहाँ पे बैटे हैं इसी परकार कौन-कौन से गरह हैं जिससे आपसे पुत्री की प्राप्ति हो सकती है गूरू और पंचमेश का क्या वास्ता है आपकी कुटली के अंदर यह मैंने आपक आया और कौन-कौन से ऐसे गरह हैं जो संतान भाव के लिए अच्छे नहीं है एक चीज़ आपको और धहन लगनी है जब-जब इन गरह की अंतर दसा दसा आएगी या प्रतंतर दसा आएगी या सुक्सम दसा आएगी प्राण दसा आएगी जब-जब पूरे-पूरे चांस वीडियो के बारे में बात करेंगे बहुत अच्छे-च्छे योग जो 30 के माद्यम से भी जो आपको पहुत ज़रूर ये अगर आप सीखना चाते हो तो दन्यवाद मित्रो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा मेरा चैनल दन्यवाद